हम जो हाँ प्रेयर छे हां प्रेयर करते हे नमादक है निभाण प्रेयर न आदक ही और वह सब्सक्राइब अप्रेक अप्रेक तो आगैं गुझराती बुलि ये कान प्रत्या स्टुडेंट इंदी तो फावेद ने तों? हाँ, आंतर यामी परमात्मा, मुझे किसी भी देधाली जिवात्मा का किंचेत मात्र भी अहम न दुभे न दुभाया जाए या दुभाने के प्रती अनुमोदना न की जाए ऐसी परम शक्थे दिजिए मुझे किसी भी देधारी जिवातमात का किंचित मात्र भी अहम न दुभे ऐसी स्यादवाद वानी, स्यादवाद वर्तन और स्यादवाद मनन करने के परम शक्थे दिजिए जाए आए खत्म हुआ राइट और प्लास नाइट, क्लास एथ का रिजल्ट आगया है? कैसा आया है? 57 परसंट इजा इतने स्कुटेंट है हुमारे क्लास में? 21 एक सबसे ज्यादा होंगे उसके कितने होंगे? एप्रॉक्सिमेट भी? ऐसे ही रॉफली शायद? 95-94 हुए और सारे पास हुए है या कोई फेल भी हुआ? पता हुआ अच्छा अभी तो स्कूल में जाएंगे तब पता चलिए भाडगव नाम है ना? वह इंपर कहां पर रहे तुए? कि आगे लास्ट में? नास्ट में आया था तुम्हारे बढ़ पता है ना? पता है? नहीं पता है नहीं पता है ना? मैं के सारा हाई दा है पापा का नाम गया? उंकेश भाए और मॉम्मी का नाम? सीमा भी ठीक और तुम फिर फोपर में बात में देता हूँ और तुम मोबाइल नंबर देखे जाना जो पैरेंट का और जो तुम घर से यूज कर सको तो हर रोज हमारा टाइमिंग होगा चार बज़े अगर ज्यादा कुछ डिसकस करना हो प्रैक्टिस करनी हो तो हमारा टाइमिंग थोड़ा ज्यादा हो दैंगा फाइमिंग के बाद नहीं चार बज़े से पहले वह मैं इंफर्म कर दूना कभी कभी एवरी डे चार बज़े तो आना ही है एवरी सेटरडे शनिवार को टेस्ट रहेगा तो अच्छे से प्रिपैर करनी है आज पढ़ाओं वह आज ही घर जाके कर देना है और जो भी ना है तो कल वापस आके पूछ लेना है कि सर समझ में तो आ गया था फिर घर गए इतना हुआ इतना नहीं हुआ रोज करोगे तो बिल्टप नहीं होगा ओके मतलब वो जो बोलते ना हम पहार वो डाउट्स का वो पहार बन गया तो वो नहीं वोगा रोज का रोज नहीं आरा आया खतम खतम तो ऐग्जाम के आगे अगे अगे फ्री पर हैं हाँ सब हो जाएगा चलो प्रतिस करें नहीं रहे तो पहार देखें जैसे पहण जाते अधे तो एससे कई पे ट्रैकिंग कई लिय गए तुम पावागर चले गए और तुम पहार ग चले गए माता रहे इतना, आका जाता क्यों बहुत बड़ा है लेकिन, रोज थोढ़ा में तो ओपर देखे भी नहीं चल लो तो नहीं लगे उपर पहुंच जाओंगे तो भी पता नहीं चले आरे जली उपर आ गए वह क्यों आ गए तो इतना उपर है नहीं मुझे 10 मिनिट में इतना चलना है बाकी 10 मिनिट में इतना चलना है आगे ध्यान दो बहुत उपर गोल रखना है कि वहां पहुंचना है फिर वो पहुचने के लिए क्या-क्या activity करनी है वो हमें करनी है रोज तो जो ना आये बिंदास पूछ लेना है next day okay practice करनी है जो में दू वो घट से करके आना है then कुछ भी ना हो पूछ लेना है doubt नहीं रखना है किसी को समझ में आये या किसी को समझ में मतलब जिसको समझ में ना आये वो पूछ लेगा लेकिन जितना है उतना रोज करते जाना है और नहीं आया तो कर लेंगे, देखो कोई भी चीज कब तक नहीं आयेगी, उसको तुम बार-बार करते रहोगे, एक दिन आ जाएगी, तुम्ही साइकल चलाने आती हो, तो पहले तो नहीं आती होगी, स्टार्टिंग में, कितने गिरे होंगे, कितनी चलाई, कितने एक्सिड करते थे ये वो, फिर अब तो दोड़ते हैं, ओके, तो ऐसे ही रूस का रूस करना है, ठीक है, तो आज हम मैट्स स्टार्ट कर रहे हैं, क्लास नाइन का क्या, मैट्स, और मैट्स में हम स्टार्ट कर रहे हैं, यह हमारा एकेडेमिक यहर का, इस यहर का, फर्स्ट क्लास है, क्लास 9 का, ओके 1st क्लास, और अभी continuous चलेगा ओके, सो हम क्लास 9 की chapter number 2 maths का, स्टार्ट कर रहे हैं जिसका heading है polynomials, क्या है? polynomials, ओके चलो, तो स्टार्ट करते हैं जो जो चीज में बताऊं कि 8 में अल्रेडी बहुत कुछ आ गया है तो तुम्हें याद हो तो बोलता है, बता ना कि हमासर याद है, और ना हो तो बता देना कि सर नहीं याद है, ओके तो सबसे पहले तो polynomials से हम स्टार्ट करते हैं तो हमने basically जो देखे हैं, वो polynomials की बात करता हूँ चलो, स्टार्ट करेंगे तो polynomials, अभी, देखें, equations तो तुम्हें देखे होंगे maths में, okay, equations तो एक होता है linear polynomial, कौन सा? linear polynomial हमारे chapter का नाम क्या है? polynomials एक होता है linear polynomial तो linear polynomial जो होता है उसका general equation कैसे होता है? general equation तो कैसे होता है? ax plus b यह इसका जुझड़ल ही question इसका linear polynomial बद आगाज वापस डिसकस करेंगे detail में लेकिन अभी इतना समझो यह हीच में देखा होगा तो देखाया ना? तो इसे गोलते है linear polynomial दूसरा होता है quadratic quadratic polynomial उसका general formula कैसा होता है? ax square प्लस bx प्लस c यह भी देखा है? याद है? देखा देखा तो तो लग रहा है ना? देखा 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 प्लस bx square प्लस cx प्लस d यह तीन polynomials है यह तीन हमें class 9th में भी पढ़ने है और next year class 10th में पढ़ने है ओके? तो यह equation है यह polynomial है सबसे पहले इन में बहुत सारी terminologies होती है वो class 8th में भी आई थी 9th में भी है तो सबसे पहले इसको distinguish कैसे करता है क्यों यह linear है यह quadratic है और यह cubic है तो सबसे पहले देखो इसमें यह जो है x यह x को बूला जाता है variable क्या बूला जाता है? variable x को बूला जाता है variable variable का meaning क्या होता है? vary करना vary vary से वड़ाया है variable variable मतलब यह same है क्या? नहीं same नहीं है बहुत कुछ change लग रहा है बहुत कुछ different लग रहा है बहुत ज़दा variation है ऐसा नहीं होते हैं पहले के reading में और आज के reading में बहुत ज़दा variation है तो variation मतलब difference अलग है तो जो number change हो सके उसे बोलेंगे हम variable और जो change ना हो उसे हम क्या बोलता है constant का मीनिंग क्या होता है जो है वो वही रहे है ओके तो जो x है वो variable है यह जो b है b जिसके साथ variable नहीं है बी अक्यला ही है उसके पास variable नहीं है तो इसको हम क्या बोलेंगे constant ओके यह अपना हो गया constant अभी देखो वैसका variable यहां पर भी है देखो यहां पर भी है यहां पर भी है यहां पर नहीं थाड़ तो यह क्या है c constant क्या है C, यहाँ पे B था और यहाँ पे क्या है C constant वैसे ही देखे तो यहाँ पे X variable है X square variable है X variable है और constant क्या है D, क्योंकि उसके साथ X वाले term नहीं है समझ में आ है तो variable मतलब क्या जिसकी value vary हो, उसको variable बोलेंगे तो यहाँ पे variable क्या है X फिर यह plus और यहाँ पे minus भी हो सकता है plus भी हो सकता है और बीच में क्या, minus भी हो सकता है तो जहाँ पर plus और minus है वहाँ पे term change होती है term मतलब पहली term यह plus आगया तो plus से पहले वाला यह term 1 जैसे हम step 1 बोलते हैं वैसे term 1 तो यह term number 1 और यह term number 2 तो कोई पूछे हमें कि linear polynomial में कितनी terms होती है, क्योंकि यह हमारा हो गया यह हमारा हो गया term 1 और यह हमारा हो गया term 2 अब यह quadratic polynomial में कितनी terms है, 3 है, क्यों, क्योंकि यह plus आया, तो plus के आगे और पीछे, तो यह 1 और यह 2 फिर प्लस के वापस आगे पीछे, तो आगे वाला तो ले लिया है, तो पीछे वाला, तो कितनी टॉम्स हो गई? तीन हो गई, इसमें टॉम्स कितनी है? तू, इसमें टॉम्स है, तू, इसमें टॉम्स कितनी है? त्री, और इसमें टॉम्स कितनी है, बताओ, पूर, दन? क्यो क्योंकि यह 1, यह 2, यह वापस प्लास आया 3, यह वापस प्लास आया 4. Done? समझ में आया? तो हमने क्या देखा? एक तो टॉम्स देखी. तो कोई भी equation दिया होगा हम मोल देंगे कि इतनी टॉम्स है. Okay, linear में linear मतलब 1, linear मतलब क्या? एक मीनिंग बता हम, linear का मीनिंग क्या होता है? एक, quadratic का मीनिंग होता है? दो, और cubic का मीनिंग होता है? तीन. तीन. ओके. तो यह 1, 2, 3 क्या है? एक, 2, 3 क्या है? उसकी power है. क्या है? Power. मतलब, देखो यहाँ पे variable कहां पे है? यह रहा x. तो x के उपर क्या है? कुछ भी लिखा नहीं है. तो कुछ भी नहीं लिखा होगा, तो क्या होगा? 1. कुछ नहीं लिखा होगा, तो हम क्या मानेंगे? 1 लिखा है. तो x के उपर यहाँ पर 1 है. एक्स के उपर यहां पर क्या है वन यहां पर एक्स के उपर दो है यहां पर एक्स के उपर कुछ नहीं है तो यहां पर क्या होगा वन यहां पर एक्स के उपर तीन है एक्स के उपर दो है एक्स के उपर कुछ नहीं है तो एक्स के उपर क्या होगा वन तो अब देखो यह जो है उसकी power कितनी है ऐसा बोलें power power मतलब जो तुम्हारा variable है उसकी मुंडी पे जितने हो उतने है उसका power तो यहाँ यह first term है first term में variable कौन सा है x x का power क्या है one okay और कोई variable है यहाँ पे नहीं यह आके लाई था तो यह one अब दूसरा देखते हैं तो यहाँ पर x की power कितनी है यहाँ पर 1 तो 2 बी है और 1 लेकिन 2 और 1 में बाड़ा कौन 2 बड़ा सबसे बड़ी power देखनी है सबहरे हैं है इक है और 10 x raise to 10 तो मतलब 10 होगो तो यहां पर बड़ा कौन है 2 तो वह 2 हमारी maximum power तो यह 2 है maximum इसलिए यह क्या है quadratic समझ मैं है इसमें तीन maximum है तो इसको हम क्या बोलेंगे समझ मैं यह क्यों ऐसा बोला है तो variable और variable की power देखने क्या देखना है पावर ओके अब variable के आगे जो लिखा हुआ उसे हम बोलेंगे coefficient को Efficient को Efficient सब्सक्राइब यहाँ पर देखो यह A है variable की आगे देखा देरा है यह हमारा X variable है तो variable की आगे क्या है तोह रहा क्राइब गार्म खते होाifer Tech क्या लिखा हुएए ये ख्रशक्ट-धा है ये ख्रुने है सब्सक्राइब यहां पर T तो ये जो अ है उसको प्तधा है आहाँ टोग्येग हो अच्छा चलो पैट चलो दो तो हम मैट्स का चैप्टर नंबर टू स्टार्ट किये लिए अच्छे तो अभी वापस में समझाता हूं पहले यहां समझ लोते हूं मैट्स का चैप्टर नंबर टू है जिसका नाम क्या है? क्लास 8 में भी थोड़ा बहुत आया था याद रोत तो सबसे पहले आप थोड़ा रिविजन कर लेते हैं यह है लीनियर पोली नंबर थ्री पोली नंबर हमें देखने हैं क्लास 9 में एंड उसके बाद next year क्लास 10 में कितने देखो कुछ भी समझ में ना आए अभी सब रेकॉर्ड़े हो गया है तो गर जाके मैं तुम्हें भीज दूंगा तो तुम फोन में देख लेना कि मैंने क्या पड़ाया फिर भी दिवाइस तो करवाई देना हूं तो पहले क्या बताया फटा-फट कि हमारा क्लास एवरी डे होगा 4 o'clock कि अगर जल्दी आना है या ऐसा कुछ है तो मैं मेसेज कर दूंगा कोई पर्टिक्लर डे अदर्वाइस एवरी डे फो रॉक तुम्हारी कौंसी स्कूल है जेक्रिए तुसूबह की है तुम्हारी कर दो है चलो वो टाइमिंग का इश्यू बात में तुमारी दूपैर की है कोई बात नहीं सो थ्री पोलीडा क्लास 9 में और ग्लास 10 में तो एक है पहला लिनियर पोलीडा की कुछ समझ में ना है पूछ लाना कि सर ये समझ में नहीं है जितनी भी बार समझ में ना है उतनी बार पूछे लेकिन डाउट नहीं रखना है दिमाग में और रोज का रोज पढ़ते रहना है सबसे पहले हम बात करते है सबसे पहले हम बात परते है इसमें थोड़ी टर्मिन लाजी डेफिनेशन पूछी तो नहीं जाती लेकिन क्या है वो वो हमें समझना पड़ेगा तो सबसे पहले हम बात करते है variable की तो variable जो नाम है that is जिसकी value change हो उसको क्या बोलते है variable जिसकी value vary हो उसको बोलेंगे variable तो यहाँ पर variable है x यहाँ पर भी देखो x है यहाँ पर x है यहाँ पर x है यहाँ पर है तो variable क्या हो गया X, generally variable क्या होते है कौन सी मतलब terminologies से हम variable को दिखाते है हम बोलते है X Y Z T Q R वैसी ABC ले लिखते हैं A, B, C तो ये सारे variable के denotations है, denotations मतलब हम ऐसे दिखा सकते है, जैसे मैंने पहला लिखा है Ax plus B, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं Ay plus C तो यहाँ पर variable क्या है A, Y, C Y Y, सिर्फ Y variable है यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ X variable है, वैसे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ Y variable है, ओके यहाँ पर already हम A, B और C यूज कर रहे है, so we cannot take ABC, PQR XYZS से हम लेंगे, तो देखो यहाँ पर X है, यहाँ पर भी X है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, वैसे यहाँ पर क्या है? Y, जैसे कि MP plus say BQ plus 5, suppose यह एक ऐसा एक्वेशन है, तो इसमें वेरियबल कौन से है, बता आँ जाँ, जैसे, Q, Q वेरियबल है, और कोई है वेरियबल, B, नहीं, B नहीं है, B is not a वेरियबल, पी वेरियबल है, और कोई है, तो अभी यह समझ लेते हैं, उसके बाद तुम्हें यह पक्का हो जाईगा, तो देखो, वेरियबल जिसकी value change हूँ, उसको वेरियबल बोलेंगे, वेरियबल के आगे जो हो, उसको बोलेंगे कोईफिशेंट क्या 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 बोलेंगे कोईफिशेंट क् क्या है यहां देखो वेरियेबल के आगे जो होगा वो कोफिशन्ट तो वेरियेबल एक्स है उसके आगे लिखा हुआ है तो कोफिशन्ट क्या हुआ यहां पर देखो एक्सक्वेर है एक्सक्वेर के आगे क्या है तो कोफिशन्ट क्या हुआ जैसे मैंने यहां ऐसे लिख दिया क्या लिख दिया 2x प्लॉस y प्लॉस 10 तो पहले मुझे बताओ यहां पर वेरियेबल क्या लग रहा है y, y एक variable है, यस, और कोई variable है, x भी variable है, आपने देखा, x होता है, y होता है, z होता है, तो x भी variable है, और y भी variable है, अब मैं ऐसा बोलू, कि x का coefficient क्या है, तो क्या होगा, 2 होगा, तो X का coefficient क्या हो गया है? 2 यहाँ पर X का आगे A है तो X का coefficient क्या हो गया है? A अगर मैं बोलू Y का coefficient क्या है? तो क्या बोलोगे? नहीं है नहीं है? हाँ, दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन अगर कुछ नहीं है तो we can write 1 हम ऐसा लिख सकते हैं 2X प्लस 1 इंटू Y प्लस 10 ऐसा लिख सकते हैं? देखो यह 2X था, यह 2X है यह 10 है, यह 10 है प्लस, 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 प्लस 1 इंटू Y क्या होता है? 1 इंटू Y क्या होता है? Y 1 को किसी से भी multiply करो answer क्या आएगा? वो जिससे multiply कर रहे हो वो 1 इंटू 1000 क्या आएगा? 1000 1 इंटू 10 क्या आएगा? 10 तो 1 इंटू Y क्या आएगा? Y ओके, तो इसका answer 1 इंटू Y आएगा तो वापस इससे से यही तो आएगा? Y तो हम क्या गोलेंगे Y का coefficient क्या है? 1 understood यह फिर वीडियो देखके या फिर बाद में तुम लिख लेना क्या? कि Anything Anything Multiplied Multiplied With One One से तुम कुछ भी multiply कर Then Answer Will be Same Number Which We have Multiplied Okay One से किसी का भी multiply करो तो answer क्या है गा? जिससे वो multiply किया है वही same number किया है One से अगर one lakh multiple करे तो answer क्या है One lakh One से अगर x को multiply करे तो answer क्या है X किसको भी one से multiply करे तो answer जिससे multiply कर रहे हो ही है और वैसा ही दूसरा रूम किसी को भी अगर zero से multiply करे तो answer क्या है Zero जीरो आएगा या वो number ही आएगा या 1 आएगा? सपोस्पोस्पाइव है मेरे पास 5 इंटु 0 करना हूँ 5 इंटु 0 तो आंसर क्या आएगा? 5 आएगा 1 1 आएगा 5 इंटु 0 क्या आएगा? 5 आएगा? 1 आएगा? 0 आएगा? क्या आएगा? 0 आएगा 5 इंटु 1 क्या होदा है? 5 5 आएगा? 5 आएगा 5 इंटु 5 इंटु 5 इंटु 5 इंटु 5 होता है उसमें तो कोई डाउट है नहीं 5 इंटु 5 होता है अभी भी तो देखा हमने कि anything multiplied by 1 1 के साथ किसी का भी multiply करेंगे तो वो number ही आएगा तो वैसे ही rule क्या है तुम किसी का भी 0 से multiply करो ना तो value 0 हो जाती है या answer भी 0 हो ओके? तो ऐसा ही sentence 0 के लिए भी लिख लेंगे ओके? तो बाट जाती है तो लिए भी आएगा तो अच्छके देखो क्या बूला भी हाँ 0 अच्छके So, any number multiplied by 0, the answer will be 0. याद रहे जाएगा? Any number multiplied by 1. Answer गया आएगा? Number. Number itself. Itself मतलब जिससे multiply गया है वोई number. Done? समझ मैं आगे. तो 1 से किसी का भी multiply करेंगे तो वैसे आएगा. और ये तो multiplied का हो गया, 0 and 1. और से division का भी करें. Any number. Divide by 0. Answer जाएगा? पता है? 0 cannot be in the denominator. ये numerator है. numerator है और ये denominator है. तो numerator में तो 0 आया तो 0. लेकिन denominator में कभी 0 नहीं आता. तो इसका answer आएगा. या तो तुम लिखलो not defined ऐसा लिखो और infinite और sign लिखलो आशे हैं, infinite की sign में आशे हैं. तो ये नहमारा हो गया 1st, ये हो गया 2nd, ये हो गया 3rd. और 4th. Any number divide by 1. तो आशे क्या है? वही number. SHIT! आहा! कर दो कर दो